कर से हम पार्शत प्रत्र के उम्मीद्वार हैं और कांग्रेस पार्टी से प्यासी हैं और इस बार यहां की जनता मिवाती पूरा छेत्र जो की काफी बड़ा छेत्र है तेरा सो कुछ वोटर्स हैं एक लिष्ट की बात में कर रहा हूं अपने वोटर्स की तो हमारी जनता ने हमको यहां पे लड़ाया है चुनाओ अपने दमखम पे लड़ा रहे हैं उन लोग इसलिए हम आप इस वार्ट से चुनाओ लड़ा रहा है और मुद्दा यही है देखे पीचे चलते हैं मैं आपको अपने छेत्र की हालत दिखाऊंगा तो आप देखेंगे सारे नाले पटे पड़े हैं अब बार-बार मतलब कितना किसी को फून किया जा करमचारी को कोई विपार्सद होता है तना बड़ा छेत्र है कोई ध्यान देता वेता नहीं तो अगर हम एक शेत्र जीते हैं तो उवाह आपने शेत्र का दिकास करा है साफसफाई करएए और सामने देख लेए ले हैं वह एक व्यांप को कि एक भी पुरे का जाना शुख़ा है अानगा लोग न दो सalgम तीन चार यह सब्काँद है और घंजह को क्सप्रे नाया है और बाकी यह सब बड़े भाई लोग हैं आप इनसे पूछ सकते हैं और इस वाड़ से हमेशा दावेदारी की गई है पार्टी में बराबर की जाती है लेकिन छेत्र बड़ा था जनौरा वाड तो जब भी कोई प्रत्यासी उतारा गया तो जनौरा वाड से ही उतारा गया और इस बार इस वाड़ को काट के लच्मी सागर में जोडा गया और यह वाड़ सबसे बड़ा वाड है और सबसे ज़्यादा वोटर हमारे पास तो अपकी महिले की जन्ता ने यह फैसला लिया है कि अपने वाड़ से ही कोई प्रत्यासी को लड़ाया जाएगा तो इसी तीके साथ जन्ता भी हमारे साथ रहेगी आस प्रढोस के भी लोग हमारे साथ में और भी काफी लोग हैं जो काफी सईयोग कर रहे हो कि अभूक कि मेरा नाम उम्मद इजहार है और फार्सत्रक्रत्यासी हैं कांगर्स पार्टी से अताली से घूटू कि इंद्वाद किसमें अफाटी